भविश्यात अंतरालात लड़ला जानार युद्ध प्रांस नकिला अंतराल युद्धा चा सराव अंतराल युद्धा साथ ही भारत ही होतो इस अच्च अंतरायात युएफो मधे टक्कर किमा लेजर गन्न स्पेश शेप नश्ट हुताद ही केवर चित्रपटान मधे बगित लेली दुश्या मात्रात ही विद्यान कथा प्रत्य तैयारी ही सुरू के लिए फ्रांस नकिताच अंतराल युद्धा चा सराव करून सगया जगाला ठकक के ले असा सराव करना रा फ्रांस हाँ पहिला देश ठरलाए प्रांस जो स्पेस वारफेर टेकनालोजी डिमन्स्ट्रेशन अभी किया है वो एक डिफेंसिफ टेकनालोजी डिमन्स्ट्रेशन है और चैना के आंटी सैटलाइट वारफेर के खिलाफ एक स्पेस वारफेर डिमन्स्ट्रेशन टेकनालोजी है स्पेस में सारे साटलाइट जो हैं वो कोई भी आपको आप मुसको मार गिरा सकते हैं उसका कोई प्रोटेक्शन है लिए आट ते बारा मार चिया काला वधीत फ्रांस ना अंतराल युद्ध सराव केला 21-15 साली बंदेला फ्रांस सा पहिला उपग्रह एस्टरेक्स याचा नाव सरावाला देन्यात आले होता उपग्रह आणी अन्य उपकर्ण वापरून शत्रु कडून अंतराला तोन होनारा हलला परताउं लावनेची चाचनी फ्रांस नकेली या अंतर्गत 18 अंतराल अभियान राबाउने अतली अमेरिकानी जर्मनी चा अंतराल फाउजा नहीं याच सर्वाग्घितला जगातले सर्वस देश अंतराल युद्धाचा दिशेन तैयारी करताया अनेक देशानी स्पेस आर्मी बनावले या रेस मधे भारत ही उतरलाय 27 मार्ष 2021 रोजी मिशन शक्ती मधून भारताना जगाला अपली ताकत दाखुन दिलिये लुकरच भारताचा अंतराल युद्धाभ्या सही जगाला बगायला मिले इन्ट स्पेस एक्स यानावाचा हस्सराव टेबल टॉक वर गेमचा सुरुपात केला जाई देशा तिल सैनी अधिकारी आणी संशोधक याच सहभागी होती अंतरालातील दोक्यान वर नजर ठेवना मिसाइश ची पूर्व सुचना मिलाउना अचुक टार्गेट टिपनेची क्षमता विकसित करना हे उद्धिष्ट या सरावाट ठेवने आतालाए बारतिय वाईव से ना एस्पेशली स्पेस को एक एर पावर का अभिन्नहंग मानता है और उसी तरह सारी टेकनालोजी का फ्रोग्रस भी किया है हमारा आज के तारीक में स्पेस बेस्ट वारफेर के जो केपबिलिटीज हैं वो किसी से कम नहीं है विकसे देश अंतरा युद्ध काउशले आत्मसाथ करता साना हम किसी से कम नहीं है भारत आना दाखुन दिलै ब्यूरो रिपोर्ट जीचो विस्तास